हमारे सभी प्रेस के साथियों का बहुत बहुत धन्यवाद और आपके माद्यम से पूरे प्रदेश और देश वासियों को आज कार्तिक पूर्णिमा की बधाई गुर्णानक देव जी का प्रकासफर्व की बहुत बहुत बधाई और शब्कामना है साथी साथ इस मौके पर मैं देश के सभी किसानों को बधाई देना चाहता हूँ जिनके संघर से और जिनके लगातार आंदोलन और तीनों काले कानून के खिलाफ उन्होंने जो आंदोलन छिड़ा और उसका परड़ाम ये है के आज तीनों काले कानून बापिस लिए गए हैं काले कानूनों की बापसी अहंकार की हार है ये किसानों की जीत है लोगतंत की जीत है जनता इन्हें माफ नहीं करेगी इन्हें साफ करने का काम जनता करेगी आने वाले समय में सैक्रों किसानों की सच्ची मौत के आगे किसी की जूट की माफी नहीं चलेगी जो लोगों ने माफी मांगी है वो लोग हमेशा के लिए रादनी छोड़ने का भी बचन दें ये सोच रहे हैं कि दिखावटी माफी मांग करके ये फिर से या दुबारा आएंगे ये जनता इनको समझती है जिस तरीके से भूमी अधिगर्ण कानून लाए गए थे और काले कानून जो तीन थे ये भी बापस हुए हैं किसान हित में तो हुए ही हुए हैं लेकिन कहीं न कहीं सरकार चुनावस से डर गई है और बोट के लिए कानून बापस हुए हैं उनकी नजर में किसान नहीं हैं और किसानों कितना अपमानित किया किसानों कितना अपमानित होना पड़े क्या क्या नहीं सुनना पड़ा जिन शब्दों का इस्तिमाल किया गया कोई कल्बना नहीं कर सकता कि अन्दाता के लिए ये शब्द भी इस्तिमाल किया सकते हैं वो भारती जंता पार्टी नहीं इस्तिमाल किया और उनके सहयोगी उनके साथियों ने हर मौके पर अपमानित किया है और ये केबल एक की जिम्मेदारी नहीं होती है मंत्री मंडल की साहमिक जिम्मेदारी होती है अगर साहमिक जिम्मेदारी है न केबल मंत्री मंडल को इस्तीफा देना चाहिए बलकि सरकार को इस्तीफा देना चाहिए पूरा का पूरा और फिर लखीमपुर के हत्यारे कैसे बच जाएंगे ये सरकार की जिम्मेदारी बनती है जहां इतनी माफी मांगी गई कानून को बापस ले लिया गया है वहीं ये भी तो जिम्मिदारी सरकार की बंदी कि जिस मंत्री पर आरोप है वो मंत्री अभी भी मंत्री मंदल में है और मैं कह सकता हूँ कि सपा को जो समर्थन मिला और जिस तरीके से पूरवांचल की जनता किसान सड़कों पे नज़र आए नकेवल लखनो बलकि किसानों ने आए हुए काईगरता नेताओं ने और जिस तरीके से नौज़मान निकले उनसे लखनों के साथ साथ दिल्ली को भी ला दिया याद होगा एक कानून ऐसा लाय गया था चुनाओं से पहले एक फैसा सरकार का ऐसा भी लिया गया था क्या उससे अर्थववस्ता आज उभर गई जो उससे में फैसला सरकार का था क्या उससे आज अर्थववस्ता सुधर गई है वो भी फैसला गलत था वो तो किसी को पूछते ही नहीं है अगर किसी को याद कर रहा है अगर तो वो समाजवादी पार्टी आज भी खजानची को याद करती है इसलिए मैं किसानों को बढ़ाई देता हूँ इस आंदूलन को बढ़ाई देता हूँ और जिस तरीके से जनता का समर्थन जुटा जिस तरीके से पूर्बाण चल के किसान नौजमान सड़कों पे आ गए सरकार घबरा करके इन कानून को बापस ले रही है और ये जरूरी नहीं है सरकार के लोग ऐसे हैं हो सकता है चुनागा फिर ऐसा कोई कानून ले आए इसका वरोसा कौन दिलाएगा कि भविस्त में ऐसे कानून नहीं आएंगे जिससे किसानों को संकड में डाला जाए और अगर इनकी नियत साफ होती तो आज किसानों को लाइन में लगना नहीं पड़ता खाद के लिए किसी किसान को खाद नहीं मिल लई डिये पी नहीं मिल लई पूरे उत्तवदेश में किसी भी किसान को धान की कीमत नहीं मिल लई है आज मैंने सुना कि पिधान मंती जे कह रहे थे नजाने कितना मंडी के लिए इंट्रस्रेक्शर के लिए पैसा दिया पूरे बुंदेल खंड में मंडी बनी खड़ी है मैं जानना चाहता हूं किस मंडी में किसानों की खरीद हुई ये फ़सल की मंडीयों को बंद करने का काम किया गया और उत्तवदेश की सरकार ने पिछले साड़े चार साथ साथ से अगर मंडीयों को बजड दिया हो तो बताए सरकार जो मंडी बंद कर रहे हूं धान की कीमत न दे पा रहे हूं गन्य के अभी भी किसानों का बकाया है डीजल पेट्रॉल महंगा कर दिया हो खाद उपलब्द नहो डीएपी उपलब्द नहो कि नसक दवाईयां महंगी कर दी हूँ केबल किसानों के काले कानून बापिस करने के साथ साथ इन्हें अपने जो मंतरी जिन्होंने हत्या Kी उनका कबds तीफाह होगा उन्हें कमंती बर्ड़ से हटाए जाएगा इसलिए मैं इस मौके पर किसानों को बढ़ाई देता हूँ और जो जन्ता का समर्थन जुटाए उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद इसका श्रेपूरे किसानों को खासकर पंजाब के हर्याना के उत्तर प्रदेश के देश के सभी हिस्से के किसानों को और समाजवादी पार्टी के जितने कारिकरता नेता लगाता संगर्स में रही जिन पे नजाने कितने मुकद्बे लगे कोई आंदूलन अगर दिली से ऐलान हुआ होगा समाजवादियों ने समर्थन किया होगा तो जितने मुगदमे दिल्ली में या किसानों पे लगे हैं उससे ज्यादा मुगदमे समाजवादी पार्डी के कारिकरता नेताओं पे मुगदमे हैं कोई नेता कारिकरता ऐसा नहीं है और गर आंदोलन कह दिया प्रदेस्टन के लिए निकल पड़ा उसके घर पर प्लिस ना बैट गई हो पलिस ने अप्मानिद नह किया हो सरकार को मदद करनी चीली है जो बड़ी संख्या में किसानों की जान गई है सरकार आए कि जो यो चीली है उनकी मदद करे उसके लिए कानून कब बनेगा मैं सबस्तर भाति दिनता पार्टी खुद नहीं समझने चाहती है ये कानून उद्योग पतियों के लिए बने है उद्योग पतियों के लिए नवने होते तो मंडी के लिए बजट नहीं खतम होता एक भी मंडी को चालू करने के लिए बजट नहीं दिया गया और जो पहले से मंडियां चल नहीं थी उन मंडियों के भी ठीक करने का कोई भी बजट का इंतजाम नहीं हुआ जहां परदामंती जी अब हादे इन तपाड़ ये कहती है कि एक लाग करोड का इंफ्रसक्शन का पैसा दिया है वो आखिकार गया कहा उत्तवदेश में बजट नहीं किस मंडी के लिए पैसा दिया बंदेल खंड में आज हैं परदामंती जी बताएं कि बंदेल खंड में क इस मनडी को उन्होंने चालू किया है और जब से ये तीन कानून आए उत्तपदेश की सरकार ने क्या बजट दिया है क्या मनडियों में खरीद हुई किसानों की किसी शीज़ की किसी पैदावार की कीमत दे पाई ये सरकार आज पूरे उत्तापदेस में धान के लिए कहां लेकर जाए कहां खरीद हो रही है कहां खाद मिल लही है उसी बुंदेर खंड में किसान जो खाद लेने गया था उसकी जान चली गई एक ने आत्मत्या कर ली महुआ जिले में जहां प्रधामंदी जी बोल ले है उत्तपदेस में सबसे ज़्यादे किसानों ने आत्मत्या की मुझे याद है पार्डी की है डेलिकेशन गया था एक एक एमलसी नेता गए थे घरों पर होकर की आये थे और जो कुछ मदद कर सकते थे उँ मदद की थी महुआ जिला उत्तपदेस का वो जिला है जिसमें सबसे ज़्यादा किसानों ने आत्मत्या की है गरीबी के कारण उनकी फ़सल की कीमत न मिले उसके कारण महुआ में मंडी बनी क्या सरकार ने बजट दिया हमीरपुर में मंडी बनी क्या बजट दिया सरकार ने बानदा में मंडी बनी क्या उसके लिए पैसा दिया सरकार ने जहासी में मंडी बनी किसान बज़ार बिना क्या सरकार ने उसमें आगे काम बढ़ाया जालों में मंडी बढ़ी क्या उसके काम बढ़ाया इस एक्सप्रेस में के किनारे मंडिया बन रही थी आलू की मंडिया बन रही थी अनाज की मंडिया बन रही थी उसका काम क्यों रोक दिया गया लखनों में किसान बजा रहता उसको क्यों बेज दिया गया पुर्वाणशेर एक्स्प्रेस में जगे-जगे मंडिया बननी थी, अगर एक मी मंडिया बनाई हो तो बताएं जो सरकार मंडिया खटम कर रही हो, कानून के सारे उद्योगतियों की मदद कर रही हो उससे क्या उम्मीद करोगे आप तो जहां उन्हें तीन कानून पापस लिये हैं जनता को साथधान रहना पड़ेगा चुनाओ के बाद हो सकता फिर कानून लें ऐसा इसलिए बिना इन्हें हटाए बिना इनका सफाया किये किसानों के हित्मे फैसले नहीं हुँगे किसान इस बार इनका सफाया करेगा और जनता इन्हें माफ नहीं करेगी किसान माफ नहीं करेगा ये किसान इनको इस चुनाओ में साफ कर देगा यakukanून पापस ले गए हैं उत्तब देस और देश में जो चुना हो रहे हैं इसलिए इनके नजर में किसान प्राथे मिकता नहीं है बोट प्राथे मिकता है इनने बोट चाहिए बीजे पी की लोगों को अन्य दाता का सम्मान नहीं है प्राथे मिक्ता बहाती जन्ता पार्टी बोट के लिए कर रहे है कि आपको नहीं याद है पूरे देश में नोडबंदी लागू करकर के केवल उत्तब्रेश के चुनाओं पर नजर थी हजारों लोगों की जान चली गई खजान जी को तो यह आज भी नहीं पूछ रहे हैं खजान जी को कोई याद करता है तो कि बस्माज़ादी पार्टी क्या भारती जन्ता पार्टी जिन किसानों की जान चली गई उन्हें बापिस ला सकती है क्या किसानों के साथ जो अन्या हुआ उसके लिए क्या माफी माँएगी भारती जन्ता पार्टी कितना किसानों को अपमानित होना पड़ा और उत्तब्रेस में सूची कितनी बड़ी संक्या में समाजवादी कायकरताओं पर मुगद्मे हुएं देश में अगर सबसे जादा मुगद्मे कहीं हुएंगे तो किसानों के आंदोलन में समाजवादी पार्टी पर आंदोलन हुएं मुगद्मे हुएं इस बार जंता साफ करेगी माफी नहीं चलेगी जंता इनको साफ करेगी और इसलिए मैंने कहा कि जो जंसमर्थन पुर्वाद्चल का दिखाई दिया किसानों का नौजवानों का उससे नकेबल लखनो हिल गया बलकि दिल्ली भी हिल गया लोग तंत्र में हमेशा इसी तरह के आंदूलन चलते हैं लोग अपनी बात रखने के लिए आंदूलन करते हैं तीनों कानून बापिस हो गए हैं साथी साथ MSP कब लागो गए ये भी भाती अंता पाटी बता दे उत्तवदेश में धान खरीद हो रही है अगर एक किसान को भी धान की कीमत मिल रही हो तो बता दो पूरे उत्तवदेश में किसान खड़ा हुआ है इंतजार कर रहा है कि खाद कब मिलेगी डियेपी कब मिलेगी जिस सरकार ने खाद और डियेपी का इंताम ही नहीं किया और महंगाई बढ़ा करके गरीब को बर्बाद कर दिया है नोंने डीजल पैटरॉल किस ने महंगा किया कौन है जिम्मेदार इन किसके लिए और पिछले कौडर का जो मुनाफ़ा था छेस्ट परसिंट मुनाफ़ा हो एंजीजी का तो किसकी जेब में जा रहा है और आपके ट किसानों को अपमानित करने के लिए नहीं चैनलों पर बैठ करके ग्यान देते थे कानून ऐसे हैं कानून वैसे हैं वो कहा हैं वो लोग अब वो बात बड़ी कह दूँगा तो कहोगए आप हमें भी नहीं दिखा होगे कुछ बात और कह देंगे तो हमारी किसी से बात नहीं हुई हम खुद किसान हैं सब किसाने क्या हमें अपनी तखली परिशानी नहीं पता रखती और आप तो बोलिए कि ये मंडी के लिए एक लाग करोड बूला है कहां पैसा है एक लाग करोड यूपी में कितना दिया है आज केवल इतना ही रखिये कि भादिय जन्ता पार्टी की नजर बोटों पर है किसान के हिट के पर नजर नहीं है किसान की मदद के लिए फैसले ले सरकार को कम सक्ब में MSP के लिए कानून मनाए जब तीन कानून बारपिस दे रहे तो MSP का भी कानून लाए सरकार और समाज़ादी पाटी की मांग है कि गेंज सरकार MSP के लिए कानून लाए यह सब मिलने आए ते इसलिए मैंने का आप सभी मिला दूँ जनता इन्हें माफ नहीं करेगी नहीं साफ करेगी किसान इन्हें माफ नहीं करेगा इनको इस चुनाव में साफ कर देगा क्या माफी बांगने से जान बापस आजाएगी किसानों की क्या माफी मागने से जिनको कुशल दिया आपने उनको मंत्री मंदल में रखे हैं अभी भी ये किसके हाथ में है मंत्री मंदल में मंत्री है वो अभी भी सकार चाहिए आज मंत्री को अटा दे इस बार जनता इनका सफाया करेगी यही वहवे सबारी है कि जनता इस बार इनका सफाया करेगी केंस सरकार से अभी मैं सरकार में नहीं हूँ कल क्या होगा यह कल की बात है लेकिं हमेशा किसानों की मदद की है और आप पता करिए बंदेर घंड से उत्तव अपदेश में सबसे पहले नेताजी ने शुरू किया था अगर किसी किसान के साथ ऐसी दुर्गटना हो जाए या जान चली जाए तो उत्तव देश की सरकार मदद करती थी उस पैसे को बढ़ाया मैंने पिछली वार भी घोशनपत में लिखा था इसलिए समाजवादी पार्टी हमेशा किसानों के साथ खड़ी है क्योंकि समाजवादी पार्टी के सभी लोग किसाने जायतर लोग किसाने समाजवादी पार्टी का मानना है कि किसानों की मदद हो MSP के लिए कानून बना जाए क्या बता हूँ ऐसी इनको क्या बता हूँ मैं क्या बता हूँ मैं आपको बहुत पुराने जनलिस्ट हो ये बहुत पुराने जनलिस्ट है इन्हें जाने कितने साल से हम देख रहें इसी तरह इसी तरीकी से देख रहें ने कम से कम ये दिलवाओ मंडियों के लिए कुछ पैसा मंडिया ठीक हो कुछ किसान का भला हो आप मेरे साथ चले थे और वही कारण घवराट का जो जन समर्थन सडकों पर दिखाई दिया जो जन समर्थन समाजवादी पार्डी के साथ खाड़ा दिखाई दे रहा है और उसी का परणाम है कि परभारी के बाद परभारी और नजाने कितने परभारी चुना तक बनेंगे याद कीजिए वो नोट बंदी जिससे आज तक अर्थववस्ता नहीं सुधर पाई और नहीं भष्टचार खतम हुआ नहीं काला धन आया नहीं भार जो पैसा जमाए वो आया है और आप आकड़े निकल वाईए पैसा ज़्यादा चला गया भार लोग बैंकों का भी पैसा ले गए बाहर बैंकें इन्हें मर्च करनी पड़ी एटियंस बंद करने पड़े और भष्टाचार बढ़ गया बड़े पैमाने पे तो जब नोड़ बंदी का कोई परड़ाम आज तक नहीं मिला क्या नोड़ बंदी के लिए भी माफी मागी की सरकार और आज किसानों के साथ जो हुआ है इतने दिनों के धर्णे आंदोलन प्रत्रसन में इतने किसानों की जान गई भादि जंतापाटी के लोगों को ने क्या किने का किसानों को अपमानित करने के लिए और उत्तव अधिश में जिस तरीके से समर्थन जुटा चुनाव करीब आया इसलिए ये तीन कानुन बापस लिए है और धोका देने के लिए, ये धोका है, फिर कल बदल जाएंगे बीजेपी के लोग, तीनों कानों, लोग सबा तो आएगा, क्योंकि पधान मंतीजी ने कहा है, बीजेपी क्या फैसला है, अब इतना बड़ा जूट तो नहीं बोल सकते हैं, तो इसके इतना बड़ा जूट बो कर देंगे हम, इसके लिए, वियर्का कानगी ने प्रेस कांफिस में चुप्री आदा किया है अज़र, कि ओपोजीशन सब एक साथ हो कि उनों ने इस लड़ाई में उसकाद आगे बड़े, और शाय इसकी लिए बड़ी जीजी ने, जिन किसानों को बधाई देता हूँ, ज मैंने एक वीडियो और आडियो सुन लिया उनके बारे में लोगों ने क्या कहा है, और अगर आपके हिम्मत हो तो चलवा दो यहां, लाईए हमें, पैंटर हो आप पे मैं चलवा देता हूँ भी हाँ, हैं आप पे तो देदो, अगर हो आप पे दो हम अभी चलवा देंगे, नहीं वो इन्होंने दिया है, यह जो दे रहे हम चला रहे हैं, आपके हिम्मत हो तो लाओ हम चलवा देंगे, क्या कहा है, कहां नाम लेते हैं किसी का, कौन नहीं चाहता, यह डिप्टी सीम किसने बना दिया इनको, इनको कूड़े का काम और नाली साब का काम दोबारा दे देना चाहिए, जो तो तीम विपक्ष के लिए, जल्दी हो जाएगी, क्या, नारा दोबार लगाओ, क्या, आप लोग बीजेपे खिलाफ चलाओगे कि निए चलाओगे, लाइब चलाओगे, ये साफ एगड़म साफ बात है, साफ नहीं है इनका दिल, चुनाबाद फिर लाएंगे बिल, नहीं वो आपको देखने के लिए हमारा उधर है, आपके लिए बड़ा है देखने के लिए, जैसे जैसे हार का डर सताएगा, उत्तव अदेश में दौरे बढ़ जाएंगे, और जो बड़े होंगे, उनको और छोटा प्रभारी बना दिया जाएगा, भारती जन्ता पार्टी को नकल करना भी नहीं आता, हौट बैलून का जो प्रोग्राम था, समाजवादियों ने शुरू किया था, अभी सुने मैं बनारस में शुरू किया, कहीं गिर गिया, तो भारती जन्ता पार्टी चुनावाद से पहले, क्या कर दे? आज बिरोजगारी की महंगाई का क्या है जवाब उनके पास? मन्डियों को पैसा नहीं दिया, क्या जवाब है उनके पास? एक भी उत्तवदेश में मन्डियों में पैसा दिया हो, इस सरकार ने तो बताईए आप, धान के लिए अभी भी परिसाने किसान, धान कहां जले के जाए? किसी किसान को धान की कीमत नहीं मिली, किसी जिले में खाद नहीं मिली किसान को, डिये पी अपलग्द नहीं है, विजली का बिल महंगा कर दिया, डीजल पैट्रॉल महंगा कर दिया, सिलिंडर महंगे कर दिये क्या जवाब है सरकार के पास करते रहो यूपी के दोरा क्या जंता को यह नहीं पता है सब बाते है उनके वाटसेप आया नहीं होगा किसी का जवाब कर दोरा जवाब कर दोरा नहीं उस पर आप बताईए कि किस ने बनाया है उसमें खंबे भी हमारे लगे हैं पुराने जमाने के सरकार के विजली के खंबे यह सरकार काम नहीं कर रही है और कम से कम मुझे खुशी होगी इस बात की कि देश के डी जी पी और देश के पुलिस के बड़े अधिकारी यह आएंगे तो वो देखेंगे कितना बड़ा इंट्रसेक्चर उत्तरपदेश की सकार ने पिछले क्रेट किया था और यह इसलिए किया था कि आम जनता को न्याय मिले आम जनता को सुवधा मिले कानूनी मदद हो चाहे वो आपका हेड़कॉाटर हो पुलिस का और चाहे बगल में रिस्पॉंस सिस्टम जो बनाया था पुलिस का डायल हंड्रेड मुझे डर इस बात का है कि मुख्योंती जी जाएंगे और नाम उसका भी बदल देंगे कोई नाम सोच के रखा होगा जैसे डीजी पी मीटिंग खतम होगी उसका नाम बदल देंगे उसका भी और यह वर्ल्ड क्लास इंफ्रासेक्चर है जो पुलिस को दिया है समाजवादी सरकाड में कम सकब डीजी पी जो आ रहे देश के वो तो बताएंगे कि NCR भी डेटा क्या कहता है कि महिलाओं और बीटियों के साथ सबसे ज़्यादा अन्याव पीडन कहां हो रहा है सबसे ज़्यादा फेक इंकाउंटर्स कहां हो रहे है उस पर भी चर्चा करेंगे कहां सबसे ज़्यादा अन्याव हो रहा है पुलिस के माद्देम से responsibilityам, custodial death सबसे ज्यादे कहा है, तो जो यी, meet हो रही है, वो इसीलिये हो रही है, कि सभी देश के डीजिई पी जान जाएंगे, कि सबसे ज्यादा custodial death अगर कही हो रही तो उत्तफ़ अधियल door, सबसे ज्यादा fake encounter इसना तो अच्छा रहेगा बहुत जल्दी हो जाएगा क्या पूशने हो क्या है? क्या है? पूशने दो, पूशने, क्या पूशने दो, अरे पूशने दो, अरे पूशने दो उसको भ customization, ने खड़े होगे, पुछे कोई दिक्त नहीं है अरे पूछने तो क्या कैमरा वैसे भी नहीं दिखा था कौन फ़र्क पड़ रहा है कौन सा चैनल का कैमरा दवरा है कौन सा है चलो यह भी भी दिखा रहा है आज कल यह जनता को धोका है तीनों कानून जो बापिस हो रहे है केवल बोट पर नज़र है किसानों की मदद के लिए नहीं कानून है और अगर किसान के लिए मदद के लिए कानून बनाना है तो MSP का कानून क्यों नहीं सरका बनाती है और इतने किसानों की जान चली गई उसके जिम्मधार कौन है क्या किसानों की जान बापिस हो जाएगी जिस तरीके से टायरों से किसानों को खुचल दिया और वही मंत्री मंतिमंडल में हैं जिन पर आरोप हैं सुप्रीम कोड अपति जतारा सुप्रीम कोड ने नोटिस लिया सब जाँच बदल गई उसके बाद भी सरकार किसी की परबानी कर रही वो समायदी पाटी में 27 से ही नहीं थे और ये बता देंगे किते बरसों से नहीं थे समायदी पाटी में देखिए ये बहुत अच्छा सवाल पूछा है नहीं पिछले कई दिनों से पूछ रही है सवाल उनका पूरा सम्मान होगा और उन्हें पॉलिटिकल लड़ाई में साथ लिया जाएगा आप ये तिखाना बंद करो तो जिस दिन बीजेपी का के परिवारवाद और बीजेपी का परिवारवाद आपने एक दिन नहीं चलाया सब सवाल हमसे पूछते रहाँ क्या बीजे भी परिवारबाद नहीं है उनसे बुशिए जन्हें दिक्कत है तो आप बुशिए नहीं सवाल आप ये सवाल जो हमसे बूश रहे हो कल माईनी मुख्षिंटी से मिलने का अगर मौका मिल जाए तो उनसे पूछ लो कि परवार नहीं है आपको क्या दिक्त है पूछ लो आप उनसे तो वहीं तो भूछे नहीं ये बात